इस डॉक्टर ने कुछ ऐसे वीडियोस बनाए थे मेरी बहन के कि मेरे मेरे लिए अच्छा अच्छा बोल दीजिए, मैं डॉक्टर सेमिनार्स में दिखाऊंगा। मेरी बहन ने बोल दिए थे। उन वीडियोस को ये अपनी पब्लिसिटी के लिए यूट्यूब चैनल्स पे यूज़ कर रहा था, जो कि एक कॉपीराइट कंटेंट बनता है और इसके ऊपर I T act लगना चाहिए था और हमारे को उस वीडियो का पूरा पैसा दिलाया जाना चाहिए था, जो भी एड फिल्म के चार्जेस होते हैं। दूसरी चीज़, ये टेक्निकली सोलह मई को दो हज़ार पंद्रह को हुआ है। मैं सत्रह मई को जब पहुँचा हूँ मेरी बहन की डेड बॉडी लेने, वो लोग सारे उसी घर में थे, सारा बाथरूम धो दिया गया था, खून का एक एक निशान मिटा दिया गया था। उसके बाद बम्बई पुलिस फॉरेंसिक टीम वहाँ आई, उन्होंने हमसे कहा आप लोग बाहर जाइए, हमें फिंगरप्रिंट्स लेने हैं। तो मतलब पहले टेक्निकली सारी रात वहाँ पे सबूत मिटाने दिए गए, वहाँ पे वो लोग सीन ऑफ क्राइम को नहीं सीज कर रहे हैं। अगले दिन सुबह वो चाय पी रहे हैं, हंस रहे हैं, पुलिस वालों को चाय पिला रहे हैं, तब वो कह रहे हैं आप बाहर जाइए, फिंगरप्रिंट चाहिए।
नमस्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. इस वक्त मैं मौजूद हूँ दिल्ली के जंतर मंतर। दिल्ली के जंतर मंतर पर मैंने एक ऐसा प्रोटेस्ट देखा जहाँ पर एक इकलौते विशेष जोशी जी यहाँ पर बैठे हुए हैं। ये क्यों बैठे हैं, किस लिए बैठे हैं, ये मैं आपको सारा अभी चीज़ें बताऊंगी और इन्हीं से ही जानेंगे ये क्यों बैठे हैं। पहले आप सामने ये देख लीजिए, justice for Shikha Joshi, suicide और murder, we want C B I S C inquiry. तो आप इससे ही अंदाज़ा लगा लीजिए ये क्यों बैठे हुए हैं। तो इन्हीं से पहले जान लेते हैं। तो विशेष जी, आप यहाँ पर इकलौते अकेले बैठे हुए हैं, मैंने ये देखा तभी मैं आपके पास आई, तो क्यों बैठे हुए हैं?
मैम मैं वेरी फर्स्ट आपको thank you कहना चाहूँगा। कम से कम पत्रकारिता विभाग से आप कोई एक चैनल तो यहाँ पे पहुँचे। इस देश में दुर्भाग्य है कि कोई मीडिया जो है इस प्रकार के महिलाओं के प्रताड़ित परिवारों को कवर करना पसंद नहीं कर रहा आजकल। आजकल क्या है, RAJNITI में ज़्यादा व्यस्त है मीडिया प्रशासन। तो आपके माध्यम से एक मैसेज मीडिया फैमिली को भी देना चाहूँगा। हमारी मीडिया फैमिली कहते थे हम लोग, एक्टर्स लोग हैं, कि आप लोग थोड़े जागरूक हो, महिलाओं के विषय को भी संजीदगी से लें, इनमें कोताही ना बरतें, इनकी न्यूज़ प्रॉपर अपडेट किया करें। ओके, ये विषय है, हमारी बड़ी बहन थी शिखा जोशी, ये फिल्म एक्ट्रेस थी, मूवी एक्ट्रेस थी और मॉडल थी। दो हज़ार पंद्रह में जो है इनका इन्हीं के दोस्तों के घर पे गला काट के हत्या कर दी गई थी, जिसको कि एक आत्महत्या का मुकदमा बनाया बम्बई पुलिस ने, वो भी मेरे दिल्ली में एक साल एक साल बाद धरना करने के बाद। जिस दिन ये दो हज़ार पंद्रह को हादसा हुआ था, उससे ठीक एक साल बाद दो हज़ार सोलह सोलह मई को मैंने यहाँ दिल्ली में प्रोटेस्ट किया, क्योंकि बम्बई पुलिस ने एक साल तक एक एक्सीडेंटल केस बना के रखा था इसे, तब तक इसमें एफ I R दर्ज नहीं हुई थी। एक साल तक आ, मैंने वेट किया। उसके बाद जब मैंने प्रोटेस्ट किया दो हज़ार सोलह में सोलह मई को, फिर राजनाथ जी उस टाइम पे पूर्व गृह मंत्री राजनाथ जी थे, तो साहब ने मेरे को मिलने का अवसर दिया, मेरी पीठ थपथपा के आश्वासन दिया कि निष्पक्ष जांच कराई जाएगी, आप निश्चिंत रहिए जोशी जी।
इन्होंने ऑर्डर करे महाराष्ट्र चीफ गवर्नर को या किन को मुझे नहीं पता। उसके बाद एफ I R इन्होंने दर्ज करी महाराष्ट्र पुलिस ने, लेकिन सिर्फ तीन सौ छः का मुकदमा बनाया, जो कि हमारे परिवार को बिल्कुल भी संतुष्टि नहीं है। क्योंकि जिस तरीके से मैंने अपनी बहन की डेड बॉडी देखी और जो वीडियो देखी है जो दोस्तों ने बनाई है, मेरी बहन का गला चाकू से तीन बार काटा गया गहरा, और लड़की तड़प तड़प के मर रही है, लोग उसके स्टेटमेंट ले रहे थे, एक आतंकवादियों की तरह से ऐसा मतलब इन्होंने बिहेव किया है, कोई भी किसी को बचाता है। तो शुरू से हमें डाउट था। और क्योंकि दो हज़ार ग्यारह से एक मॉलेस्टेशन का केस भी हमारी बड़ी बहन एक cosmetic surgeon doctor Vijay Sharma से फाइट कर रही थी। आ, आ, उन्होंने एक्चुअली कुछ छेड़ाखानी का उन लोगों का विवाद था, जिसमें कि इस डॉक्टर को दो साल की सज़ा और दस हज़ार रुपये जुर्माना भी बम्बई की बांद्रा कोर्ट रूम नंबर सिक्स से कन्विक्ट किया गया था। इसमें भी हमको संतुष्टि नहीं है। कोर्ट प्रताड़ित परिवारों को कोई रिलायबिलिटीज़ नहीं देती, अपने फ़ाइन ले लेते हैं। हमारी बहन का मानहानि हुआ, मेंटल स्ट्रेस हुआ, हम लोगों का जो डैमेज हुआ, उसके लिए कोर्ट कभी नहीं सोचती। प्रशासन सिर्फ अपना पैसा खाने में लगा रहता है और कुछ भी सज़ा दे के औने पौने कर देते हैं केसों को। उस केस में भी जिस तरीके से इसने बदतमीजी करी थी, सज़ा कम से कम तीन साल की कन्विक्ट होनी चाहिए थी, जुर्माना इसको बड़ा होना चाहिए था, हमारे परिवार को पूरा डैमेज दिलाया जाना चाहिए था, क्योंकि मेरी बहन का मेरे परिवार का बहुत मानहानि हुआ। और उस टाइम पे हम लोग क्योंकि सिंटा के फिल्म एसोसिएशन के मेंबर थे, अभी तो मेरी बहन नहीं रही और मैंने भी काम छोड़ दिया, तो एसोसिएशन के रूल्स होते हैं। इस डॉक्टर ने कुछ ऐसे वीडियोस बनाए थे मेरी बहन के कि मेरे मेरे लिए अच्छा अच्छा बोल दीजिए, मैं डॉक्टर सेमिनार्स में दिखाऊंगा। मेरी बहन ने बोल दिए थे। उन वीडियोस को ये अपनी पब्लिसिटी के लिए यूट्यूब चैनल्स पे यूज़ कर रहा था, जो कि कॉपीराइट कंटेंट बनता है और इसके ऊपर I T act लगना चाहिए था और हमारे को उस वीडियो का पूरा पैसा दिलाया जाना चाहिए था, जो भी एड फिल्म के चार्जेस होते हैं।
तो पैसा मिला आपको?
आज तक कोई पैसा नहीं दिया गया है, कोई हम लोगों को कोई सपोर्ट नहीं मिली है, ना महाराष्ट्र सरकार से और ना केंद्र सरकार से। मैं खुल के कहूँगा, प्रधानमंत्री जी के ऑर्डर हुए हुए हैं, मेरे पास फ़ोन में मैं आपको ऑर्डर दिखा सकता हूँ, मेरे पास अवेलेबल हैं। दो हज़ार अठारह में हुए हैं, दो हज़ार सत्रह में हुए हैं कि सी बी आई जांच हम मांग रहे हैं, क्योंकि हर साल मैं यहाँ पे धरना करता गया और इन लोगों ने सुनवाई नहीं करी। प्रधानमंत्री जी के ऑर्डर की कोई गरिमा नहीं है इस देश में। मुझे बड़ा दुख हो रहा है देख के, दो हज़ार सत्रह, अठारह, उन्नीस में तीन साल लिख रहे हैं, एक चेयर इतनी बड़ी लिख रही है, लेकिन महाराष्ट्र से उसका कोई रिप्लाई नहीं है।
इतनी जगह आपने गुहार लगाई न्याय की, तो क्या वाकई में न्याय नहीं मिला आपको इस देश में?
जी नहीं, गृह मंत्री जी ने भी लिखा है कि सी बी आई जांच मांग रहे हैं, कुछ नहीं हुआ। मैं महिला आयोग गया, मेरी बहन जब जीवित थी, मॉलेस्टेशन के केस में उसे धमकियाँ आ रही थी कि केस वापस ले लो। ये डॉक्टर विजय शर्मा उस टाइम पे मेंबर जो हैं यहाँ पर
महिला आयोग ने आपको क्या जवाब दिया?
नेशनल वुमेन कमीशन में उस टाइम पे अपॉइंटेड थी ममता शर्मा जी। ममता शर्मा जी ने उस आरोपी डॉक्टर को यहाँ बुलाया कि बात कर लो। ममता शर्मा जी को राइट नहीं था मेरी बहन को प्रताड़ित परिवार को, लड़की को, विक्टिम को और अक्यूज को आमने सामने करा दें आउट ऑफ the court. इन्होंने यहाँ महिला आयोग में बिठा के डीलिंग कराने की कोशिश करी। उस डॉक्टर ने मेरी आंख में आंख डाल के ये कह दिया, मेरे से दो करोड़ रुपए ले लो, केस वापस कर लो।
ऐसा आपको सामने बोला है?
हाँ जी, ये ममता शर्मा जी के सामने बोला है। बाद में मेंबर चेंज हो गए,
ममता शर्मा जी जो नेशनल कमीशन संभालती हैं, उन्होंने इस पे कोई रिएक्शन दिया?
उस टाइम पे वो मेंबर थे, वो संभाल रहे थे, उन्होंने कोई रिएक्शन नहीं लिया। वो हंस के आराम से बैठे थे। मुझे मजबूरन बोलना पड़ेगा यहाँ पे दलाली कराई जा रही है, सही नहीं है औरतों के नाम पे। मैं समझ गया कि ये लोग कुछ नहीं करने वाले, इन्होंने कुछ एक्शन नहीं लिया ममता जी ने उस टाइम पे। उसके बाद में फिर एक साल बदला, फिर ये मेंबर चेंज हुए, शमीना शफीक, निर्मला सीतारमन दूसरे आए यहाँ पे। उन लोगों ने, मेंबर ने फिर थोड़ा सा इसको केस को रजिस्टर करके आगे प्रोटेक्शन के लिए लिखा मेरी बहन की। मुंबई पुलिस कमिश्नर राकेश मारिया थे उस टाइम पे। राकेश मारिया जी को महिला आयोग ने, नेशनल वुमेन कमीशन ने यहाँ से लिखा कि इस लड़की को टीजिंग का, मॉडेस्टी ऑफ वुमेन का, मॉलेस्टेशन का केस है, इन्हें धमकी आ रही है, इन्हें प्रोटेक्शन दी जाए। राकेश मारिया जी ने उस टाइम पे प्रोटेक्शन नहीं दी। जहाँ तक कि हम देख रहे हैं उनका थोड़ा सा रोल शीना बोरा केस में भी ख़राब आ रहा है। मैं आज खुल के बोलता हूँ, प्रशासन कोई भी हो, हम लोग इनसे डरते नहीं हैं। कहीं ना कहीं मुझे डाउट है कि पुलिस प्रोटेक्शन में भी चूक हुई। उस टाइम में मेरी बहन को प्रोटेक्शन मिल जाती तो शायद उसकी हत्या नहीं होती। प्रोटेक्शन नहीं मिली, कोर्ट की तारीखों पर जा रही थी, उसकी हत्या कर दी, उसको आत्महत्या बना दिया, एक साल तक एक्सीडेंट बना दिया।
वाकई में जो पुलिस पे सवालिया निशान खड़ा हुआ है कि सुरक्षा में हमेशा इनसे चूक ही हो जाती है, तो वो क्या वाकई में साबित हो रहा है सही?
ये मेरे केस में पर्सनली मैं फील कर रहा हूँ दो सौ परसेंट सही बात है। एक महिला आयोग महिला की सुरक्षा के लिए कमिश्नर को लिखता है और वो कमिश्नर तारीख पे उस लड़की को प्रोटेक्शन नहीं देता और लड़की की हत्या हो जाती है। और सालों तक, आज मैं सात साल तक परिवार, बूढ़े परिवार को लेकर मैं धरने दे रहा हूँ। तो ये सुरक्षा में चूक नहीं, बहुत बड़ी कोताही है, बहुत बड़ा गलत, इसके ऊपर एक्शन होना चाहिए। क्यों वो ये चूक?
इतना साल हो गया, मतलब कितना साल हो गया है?
ये सात साल हो गए आज।
सात साल हो गए आपको न्याय की गुहार लगाते हुए। और यही वो दिल्ली है, यही वो देश है, भारत देश, जिसको बोला जाता है सबका साथ सबका विकास, सबको न्याय मिलेगा, सबको एक साथ समानता से देखा जाता है। तो फिर यहाँ पर इस तरीके की दोगलापंती कैसे, और सामने ही रिश्वतखोरी की बात हो रही है?
देखिए ऐसा है कि मैनिपुलेशन करना चाहूँ, आज मैं इसको पॉलिटिकली ले जाऊँ, पक्ष विपक्ष के पास, पार्टियों के पास जाके हाथ जोड़ूँ, चलिए जी नेताजी मैं आपके लिए ऐसा बोलूँगा, दिल्ली बम्बई करते हैं राजनीति, तो ये लोग साथ खड़े हो जाएंगे। ये मैं स्टडी कर रहा हूँ, या हमेशा यही होता है। अभी आपने देखा होगा सुशांत सिंह राजपूत के केस में क्या हुआ, इन लोगों ने कैसे घुमा दिया, इतनी हाईलाइट्स ली, आज उस केस का कोई अता पता नहीं है। मेरी बहन से पहले प्रत्यूषा का केस आपको पता ही है, वो भी टीवी एक्ट्रेस थी, उसकी हत्या कैसे हुई। जिया खान का केस, बम्बई में लाइन लगा के लड़कियों को मार रहे हैं, लड़कों को मार रहे हैं। एक्टिंग फील्ड के अंदर एक्टर्स लोगों को ऐसे मौत के घाट उतार दिया जाता है। इंडस्ट्री चुप क्यों है?
ये क्या सरगना चल रहा है इनका कि लगातार इस तरीके के मैटर होते आ रहे हैं, सरकार उनका नाम लेकर अपनी राजनीति करती है, फिर जैसे ही वो हो जाता है इनका काम निकल जाता है जनता से, तो फिर उसको दबा दिया जाता है। ऐसा हो रहा है।
ये दुर्भाग्य कई सालों से है इस देश में। महिलाओं के केसों को बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, बलात्कार के केसों में हर कोई लाइमलाइट लेने आ जाता है। जैसे कि हमने निर्भया जी का केस देखा, निर्भया की माता जी आशा जी के साथ में हम हमेशा खड़े रहे। आप देख सकते हो पोस्टर में आशा जी भी हमारे साथ कई बार आई हैं।
जो शिखा जोशी के इस प्रोटेस्ट में कितने जो है आर्टिस्ट लोग और कितने यहाँ पे लाइमलाइट के लिए आए, कितने लोग आ चुके हैं अब तक?
देखिए, यहाँ पर दिल्ली जंतर मंतर पे तो बॉलीवुड से कोई भी नहीं आया है। हाँ, लेकिन वहाँ पर मैं ये कहूँगा, लाइमलाइट तो नहीं कहूँगा, हाँ लेकिन बहन के फेवर में आप कह लीजिए कोई भी आक्रोश में फराह खान जी ने कुछ ट्वीट करे थे। मेरी बहन ने उस टाइम पे B.A.Pass फिल्म में एक छोटा सा कैरेक्टर करा था, तो शिल्पा शुक्ला जी उसमें लीड हीरोइन थी, उनसे हमारे बहुत अच्छे कनेक्शन थे, उन्होंने भी ट्वीट करे थे, सपोर्टिव ट्वीट की। शिखा मेरे साथ डांस पार्टी में इतना सक्सेस पार्टी में डांस कर रही थी, उस लड़की को देख के ऐसा लगता नहीं था वो अपना कोई भी गला काट सकता है या उसने काटा हो, मैं भी शौक हूँ। तो इंडस्ट्री के कुछ लोग तो आगे आए थे, लेकिन पूरी फिल्म इंडस्ट्री आज चुप बैठी है। मुझे नहीं पता क्यों चुप बैठे हैं, किसके दबाव में इन्हें क्यों डर लगता है, और महिलाओं के केस में बोलने में क्यों डरते हैं या अपनी माँ बहनों के साथ गलत होने का वेट कर रहे हैं।
क्योंकि उनका काम जो है रोज़गार छिन जाएगा, उनकी जो भूमिका वो अदा करते हैं, उनकी एक्ट्रेस जो बनते हैं वो वो छिन जाएगा, इसलिए शायद सामने नहीं आना चाहते हैं।
देखिए, उनके पर्सनल कॉज कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन जब मुझे लगता है आज यहाँ पे हज़ार लोग हो जाएंगे तो सारे आ जाएंगे, टी आर पी लेने, अपनी अपनी पब्लिसिटी करने, वो बॉम्बे में भी धरना देने लग जाएंगे। लेकिन अभी मैं अकेला खड़ा हूँ, आप देख रहे हो सात साल बाद भी मैं अकेला खड़ा हूँ, यहाँ पे कोई नहीं मेरे साथ। मैं मेरे बूढ़े माँ बाप को ला के यहाँ पे उनको भी तो नहीं मारूंगा। आज आप देख रहे हैं इतनी गर्मी है, मौसम कैसा है।
क्या सात साल से आपको न्याय नहीं मिला, हिम्मत नहीं टूटती आपकी?
नहीं देखिए, मैं फ़ौजी परिवारों से आता हूँ, मेरे दादा ब्रिटिश रॉयल आर्मी में थे और मैं काफ़ी टाइम से एज ए मतलब सोशल एक्टिविस्ट महिलाओं के केस में और फ़ौजियों के अधिकारों के लिए, तो वुमेन एक्टिविस्ट की और चाइल्ड प्रोटेक्शन के एक्ट्स वगैरह में मैं काम करता हूँ। हम लोग सॉलिड हैं, बहुत सॉलिड है। मेरी बहन बहुत सॉलिड थी, उसको जब धमकियाँ आ रही थी, उसको जब केस वापस लेने के लिए कहा गया, जब ये डॉक्टर विजय शर्मा ने यहाँ आके महिला आयोग में कहा दो करोड़ रुपये ले लो, केस वापस ले लो, उसने कहा मैं तेरा मुँह तोड़ दूंगी यहीं पर, अगर महिला आयोग नहीं होता तो बताती, और तू जेल जाएगा, मैं केस वापस नहीं लूँगी। तो हम लोग बहुत कॉन्फिडेंट और अंदर से सॉलिड और स्ट्रॉन्ग थे। मेरी बहन भी बहुत स्ट्रॉन्ग थी। हम लोग तो मान ही सकते गला ऐसा कैसे काट सकता है कोई। आज कोई अपनी उंगली काट के दिखा दे, मैं चाहता
मतलब ये बता दिया गया कि उसने खुद Suicide किया है, Suicide बना दिया, मर्डर को Suicide बना।
Suicide Suicide बना दिया। और क्योंकि वहाँ पे तीन से चार बार गला कटा है, आधा इंच डेढ़ इंच गला कटा है, बहुत गहरा। आवाज़ कैसे आ सकती है जब वोकल कॉर्ड ही कट गए? गला कटने से आदमी मर गया। इन लोगों ने ऐसा दिखाया टेक्निकली लड़की जवाब दे रही है। हमें नहीं लगता मेरी बहन की वो वॉइस है, मेरी बहन की आवाज़ नहीं है। सवाल कोई और कर रहा है, शिखा क्यों मरा है खुद को, और जवाब कोई और दे रहा है, डॉक्टर शर्मा और शादीशुदा लोग। आप वो उस टाइम की जी न्यूज़ की और इधर उधर की न्यूज़ देख सकते हैं, इंडिया टी वी वगैरह पे आया था, टाइम्स ऑफ इंडिया में छपा है। ये सारा एक मतलब इन्होंने एक एक्टिंग सी करी है, छः सात लोगों ने वहाँ डिले किया है, उतनी देर वीडियो बनाने में डिले किया है टाइम। और क्योंकि उस डॉक्टर से भी विवाद चल रहा था, ये लोग कह रहे थे उससे केस वापस ले लो, पैसे वैसे दे दो, अच्छा आदमी है, तुम अपना करियर बनाओ। ये उसकी प्रेजिंग क्यों कर रहे थे दोस्त जो है मेरी बहन के, जिन लोग वहाँ मौका वारदात पर खड़े हैं। दूसरी चीज़ ये टेक्निकली सोलह मई को दो हज़ार पंद्रह को हुआ है, मैं सत्रह मई को जब पहुँचा हूँ मेरी बहन की डेड बॉडी लेने, वो लोग सारे उसी घर में थे, सारा बाथरूम धो दिया गया था, खून का एक एक निशान मिटा दिया गया था। उसके बाद बम्बई पुलिस फॉरेंसिक टीम वहाँ आई, उन्होंने हमसे कहा आप लोग बाहर जाइए, हमें फिंगरप्रिंट्स लेने हैं। तो मतलब पहले टेक्निकली सारी रात वहाँ पे सबूत मिटाने दिए गए, वहाँ पे वो लोग सीन ऑफ क्राइम को नहीं सीज कर रहे हैं। अगले दिन सुबह वो चाय पी रहे हैं, हंस रहे हैं, पुलिस वालों को चाय पिला रहे हैं, तब वो कह रहे हैं आप बाहर जाइए, फिंगरप्रिंट सही है।
आप अब तक कितने लोगों को जो है ये सब भेज चुके हैं और सब कि, कितने लोगों से कुछ आपके पास है डॉक्यूमेंट्स वगैरह?
मैं मेरे पास काफ़ी डाटा है, मैं सारे विभागों में ट्राई कर चुका हूँ। गृह मंत्री, प्रधानमंत्री जी को मेरे पिताजी ने लेटर लिखे हैं, मेरी माता जी ने लिखे हैं, N C W, women commission, कोई जगह ऐसी नहीं है जो हमने छोड़ी हो। लेकिन आज तक कोई जगह ऐसी नहीं है जहाँ से हमें अच्छा फीडबैक मिला हो। और आगे भविष्य में भी अगर ये नहीं करेंगे कार्रवाई, ये धरना इसी तरह चालू रहेगा जब तक बहन शिखा को न्याय नहीं मिलेगा, सी बी आई जांच नहीं होगी तब तक मैं धरने पे धरना दूंगा।
ऐसे ही धरना करते रहेंगे,
ज़्यादा पानी जो है नाक से ऊपर जाएगा, फिर हम मंत्री जी के घर के बाहर भी पहुंचेंगे। अभी मैं पंद्रह दिन का समय दे रहा हूँ। आज भारत सरकार को मैंने मेमोरेंडम भेजा, राष्ट्रपति जी को, कल प्रधानमंत्री और माननीय गृह मंत्री जी को भी मैं एक मेमोरेंडम रिसीव मतलब देने वाला हूँ। पंद्रह दिन का मैं वेट करूँगा, उसके बाद फिर हम गृह मंत्री जी के घर पर जाएंगे।
ये सब आपका रहेगा।
गृह मंत्री जी को फिर हम बात करेंगे कि क्यों नहीं हो पा रहा, ऐसा क्या वजह है, क्यों भारत सरकार डर रही है या महाराष्ट्र सरकार डर रही है, ऐसा रीज़न क्या है। मुझे कॉज ऑफ डिलेइंग जानना है कि why they delaying this case, why they washing all the evidence from there in Mumbai, from the sites of courts. आप कोर्ट की साइट पे आज डालेंगे एफ I R का details, you never get anything, आपको कोई डिटेल्स नहीं मिलेगी। इन लोगों ने सब कुछ वॉश आउट कर दिया है। इसका रीज़न क्या है? ये सारे मुकदमे, एक तो पहले मुकदमा नहीं बनाया, बनाया तो आत्महत्या का बनाया, वो भी बनाया, कॉज ऑफ रीज़न ही नहीं पता।
और आज तक रीज़न ही नहीं दिया है इस सब।
एक आत्महत्या का केस बना के वो भी चार्जशीट का है, मुझे नहीं मिली। आज तक एक भी लीगल डॉक्यूमेंट मेरे घर पे डिलीवर नहीं हुआ है महाराष्ट्र पुलिस द्वारा या कोर्ट प्रशासन द्वारा। मैं किस फेथ पे वहाँ चला जाऊँ? मेरी बहन प्रोटेक्शन मांग रही थी, उसको मार दिया ऐसा गला काट के। कल मेरे को मार देंगे तो मेरे परिवार में तो कोई रह ही नहीं जाएगा। लेकिन फिर भी हम लड़ेंगे, जब तक संघर्ष चलेगा, जब तक जीत नहीं हो जाती तब तक सुनिश्चित ये संघर्ष चलेगा और जीत सुनिश्चित हमारी होगी, देर से होगी, हम करा के रहेंगे।
चलिए चलिए अभी हमने जो है बात की विशेष जोशी जी से ही, जिनकी बहन थी शिखा जोशी जी, जो एक्ट्रेस भी रह चुकी हैं, B.A. Pass मूवी में भी काम किया, साईं बाबा में भी उन्होंने जो एक नाटक आता था उसमें भी उन्होंने काम किया, क्राइम पेट्रोल में भी उन्होंने जो है भूमिका अदा की। मगर सोचिए हमारे देश की विडंबना कितनी बड़ी है कि एक महिला जिसका गला काटकर जो है हत्या हो जाती है उसको Suicide केस बना दिया जाता है। लोगों को सात सात साल लग जाते हैं इस केस के लिए धरना देते देते, और इनके जज्बे को सलाम है कि आज भी ये उसी हौसले से बैठे हुए हैं और इस सरकार से, इस सत्ता में बैठी सरकार से और न्यायालयों से अभी भी गुहार कर रहे हैं कि हमें न्याय मिले, जस्टिस मिले। सोचिए अपने न्याय और जस्टिस के लिए भी लोगों को प्रदर्शन करना पड़ता है, कितनी बड़ी विडंबना है। और इनके इस जज्बे को देखिए कि यहाँ पर अभी अगर ये एक हज़ार से ज़्यादा लोग आ जाएं तो अभी और भी लोग जुट जाएंगे, क्योंकि लोगों की भूमिका बहुत बड़ी होती है, कहते हैं ना। मगर इनके हौसला देखिए कि अकेले बैठे हैं, इन्होंने किसी से भी रिक्वेस्ट नहीं की है कि यहाँ पे कोई आए या कोई आकर बात करे या फिर आवाज़ें उठाए। ये अपने आप से ही यहाँ पर आज फिर से धरना देने बैठे हैं और लगातार मैं भी इनको दो हज़ार उन्नीस से देखती आ रही हूँ और आज सात साल हो चुके हैं और न्याय नहीं मिला है।
सोचिए, इसी तरीके की मैं खबरें आपको दिखाती रहूँगी। जब तक के लिए देखते रहिए JANHIT AWAZ.